कलर्स प्रेजेंट्स बालिका बदू सीजन टू सीजिल बालिका बदू छोटे पढ़ते का सबसे हिट शो रह चुका है अब जल्द ही इस शो का दूसरा सीजन भी आने वाला है इस बात की जानकारी कलर्स टीवी ने अपने ओफिशल इंस्टेग्राम पढ़ दी है हाला कि ये शो टीवी पर टेलिकास्ट कब होगा? इसका खुलासा अभी नहीं हुआ है मगर इस शो की एक छोटी सी जलक फैंस के लिए सांजा कर दी गई है जिसमें एक बार फिर से बाल विभाज जैसी कूप रथा को जड़ से मिटाने के लिए आवाज उठाते दिखाए जाएगा कलरस टीवी ने जारी किये गए इस प्रोमो में देखा जा सकता है कि एक छोटी बच्ची को दुलहन बनाया गया पहले वो बच्ची अपने हातों में सजे चूड़ी और महन्दी को निहारती है मगर बाद में अपने दुलहन वाले दुपटे को पकड़ उसे पंख बना खुले आसमान के नीचे भागती है सीरिल बाली का वदू के पहले सीजन को फैंस ने खूब प्यार दिया था इसी को देखते हुए शो के दूसरे सीजन को लाया गया है जिसमें मुखे किर्दार का नाम फिर से आनंदी ही होगा मगर इस बार वो बाल विभा के खिलाफ आवाज उठाएगी बाली का वदूर तू में छोटी आनंदी का किर्दार निभाएंगी शुरया पटेल वहीं बालवी रिटर्न्स में काम कर चुके अक्टर वन शो में छोटे जग्या के किर्दार में होगे बता दे किस जुलाइब 2008 को इस शो का पहला एपिसोड ओन एर हुआ था आच सालों तक लोगों के दिलों पर रास करने के बाद सीरियल साल 2016 में ओफेर हो गया था उस वक्त एक्टरस अविका गौर ने छोटी आनंदी का किर्दार निभाया था और एक्टर अविनाश मखरजी छोटा जग्दीश की भूमिका में थे शो में इन दोनों की बचपन में ही शादी करा दी गई थी जिसके बाद दिखाया गया था कि बालपन में बच्चों का विवा कर देने का क्या दुश्पडिनाम होता है जो रिपोर्ट टीकन ता